Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए Arithmetic पे कुछ क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। ये memory based question है जो कि Ibps Clerk pre 2018 में पूछा गया था। तो इसी तरह के क्वेश्चन को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आइए देखते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, 61 क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, a man invested 15% of his monthly income in LIC and remaining gives, gave to his mother. तो एक आदमी 15% अपने, अपने मंथली इनकम का LIC में खर्च कर देता है और बाकी का 85% अपनी माँ को दे देता है। तो mother spend 10% of it in household, household expenses and she had left with rupees 30,600। Then find the salary of the man. तो इसे हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे देख लीजिए। Question number 61, let the salary of man, let the salary of man be x. आदमी का सैलरी x मानते हैं, तो उसमें से हम लोग माइनस करेंगे x माइनस, ये 15% खर्च कर देता है, 15% खर्च कर देता है LIC में, ठीक है, प्लस अब कितना बचा, अब 85% बचा, 100 माइनस 15% इक्वल टू 85%, 85% अपनी माँ को दे देता है, उसमें से 10% सी, she spend in household expenses, तो उसका 85% का हम लोग 10% निकाल लेंगे, 85 इसका 10%, तो ये टोटल सैलरी में से इतना सैलरी माइनस हो जाएगा, इतना जो, अ, एक्सपेंडिचर हुआ इतना माइनस हो जाएगा, तो ये इतना बचा हुआ है 30,600। तो अब हम, हम लोग इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। एक्स माइनस पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, यानी कि सेवनटीन बाई टू हंड्रेड। तो दो सौ हम लोग एलसीएम ले लेंगे, ये थर्टी एक्स हो जाएगा प्लस सत्रह एक्स इक्वल टू तीस हज़ार छः सौ। तो x equal minus forty seven, तीस प्लस सत्रह equal to forty seven x by two hundred equal to तीस हज़ार छः सौ, ठीक है। अब बाई वन हो गया ये, इसमें से हम लोग 200 एलसीएम लेंगे तो ये two hundred x, two hundred x minus forty seven x equal to thirty thousand six hundred आ गया। अब 200 में से 47 को हम लोग अगर माइनस करते हैं तो कितना आता है देखिए, 200 माइनस सैंतालीस equal to three five one fifty three आया, ठीक है। तो one fifty three x by two hundred equal to तीस हज़ार छः सौ। अब ये 200 इधर जाएगा, तो two into two hundred by one fifty three. अब इसे काटते हैं हम लोग, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन इकाई तीन, तीन इकाई तीन, तीन जीरो इतना आएगा। फिर तीन का तीन, तीन सत्ते इक्कीस, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, जीरो जीरो, सत्रह दूने चौंतीस, जीरो जीरो, यानी कि दो दूने चार, यानी कि आ जाएगा मैन का सैलरी आ जाएगा। Then find the salary of man, तो मैन का सैलरी आ जाएगा रुपीज़ चालीस हज़ार हमारा आंसर। तो इस तरह से हो जाएगा सिक्सटी वन का option number E. Sixty one question हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देख लेते हैं। Question number sixty two, if seven marks are awarded to right answer and four marks are penalty for penalty for wrong answer, then Prabhat score was दो सौ तिरसठ। अगर सात मार्क पर हर राइट आंसर पे दिया जाता है और चार मार्क्स जैसे पर रॉन्ग आंसर पे कट किया जाता है, जैसे आपके Ibps एग्जाम में हर राइट मार्क राइट मार्क्स के एक मार्क्स दिए जाते हैं और हर रॉन्ग मार्क्स के जीरो पॉइंट टू फाइव कट किया जाता है, लेकिन इसमें अलग है, अलग केस है। इसमें हर राइट क्वेश्चन के सात मार्क्स दिए जाते हैं, हर रॉन्ग आंसर के चार मार्क्स दिए जाते हैं, चार मार्क्स डिडक्ट कर लिए जाते हैं। देन प्रभात स्कोर बाय दो सौ तिरसठ, तो इस तरह से प्रभात का स्कोर दो सौ तिरसठ हुआ। If he attempted fifty eight question, अगर उसने अंठावन क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, then find the find a number of correctly attempted question. तो उसने अगर अंठावन क्वेश्चन अटेम्प्ट किया तो उसका आ, सही क्वेश्चन का अटेम्प्ट क्या होगा। तो आइए हम लोग देख लेते हैं। तो हम लोग मान लेते हैं सबसे पहले let correct answers be x, ठीक है। अब इसमें से रॉन्ग आंसर क्या होगा, wrong answer equal to fifty, fifty eight question इसने अटेम्प्ट किया तो फिफ्टी एट में से एक्स जाएगा तो ये रॉन्ग आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अब क्या करना है, according to question, according to question क्या कर रहा है, सात मार्क्स हर राइट आंसर पे दिया जाता है, तो seven x minus fifty eight minus x into four कर देंगे इक्वल टू दो सौ तिरसठ। तो इसे कैलकुलेट करते हैं हम लोग, सेवन एक्स, अब इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, अंठावन इंटू चार इक्वल टू आठ चौक बत्तीस का दो, हाथ में तीन, पाँच चौक बीस, तीन तेईस, दो सौ बत्तीस माइनस दो सौ बत्तीस माइनस माइनस प्लस प्लस चार एक्स इक्वल टू दो सौ तिरसठ, ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस आ जाएगा दो सौ बत्तीस Five nine four four ninety five, सात चार ग्यारह, ग्यारह एक्स, तो x equal to four ninety five by eleven, ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह पचे पचपन, तो आ जाएगा पैंतालीस हमारा करेक्टली आंसर, मतलब करेक्टली अटेम्प्टेड क्वेश्चन। तो देखिए सिक्सटी टू का हो जाएगा आंसर हमारा ए, पैंतालीस। उसी तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री क्या कह रहा है? In a city sixty eight percent of population is literate, in which ratio of male to female is eleven is to six. अड़सठ परसेंट पॉपुलेशन लिटरेट है जिसमें मेल और फीमेल का रेशियो इलेवन इज टू सिक्स है and ratio of illiterate male to female is three is to one, और illiterate male to illiterate female का रेशियो थ्री इज टू वन है। Then find the ratio of literate female to illiterate female in that city. तो रेशियो पूछ रहा है literate female to illiterate female उस सिटी का। तो हम लोग देखिए बनाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री। तो सबसे पहले हम लोग मान लेंगे let the population be, let the population be hundred x मान लेते हैं, ठीक है। अब इसमें से लिटरेट मेल का कितना हो जाएगा, literate male equal to sixty eight percent दिया हुआ है, तो हम लोग इसको सिक्सटी एट एक्स मान लेंगे। Sixty eight x into male का रेशियो ये दिया हुआ है ग्यारह, और ग्यारह plus six equal to seventeen. अब इसे हम लोग डिवाइड कर देंगे, सत्रह सत्रह चौक अड़सठ इक्वल टू मेल का फोर्टी फोर एक्स आ गया लिटरेट मेल का। उसी तरह से इलिटरेट फीमेल, इलिटरेट फीमेल मतलब लिटरेट फीमेल का निकाल लेते हैं। लिटरेट फीमेल इक्वल टू अड़सठ एक्स माइनस चौवालीस एक्स इक्वल टू अड़सठ एक्स माइनस, ये लिटरेट मेल हो गया, तो मतलब ये टोटल लिटरेट पॉपुलेशन हो गया, ये टोटल लिटरेट पॉपुलेशन हो गया, ये लिटरेट मेल आ गया। तो इस पॉपुलेशन में से इसको माइनस करेंगे तो फीमेल का आ जाएगा, तो आ जाएगा हमारे पास चौबीस एक्स, ये लिटरेट फीमेल का पॉपुलेशन आ गया। अब उसी तरह से इलिटरेट पॉपुलेशन क्या है, ये तो लिटरेट पॉपुलेशन हो, हो गया सिक्सटी एट एक्स। उसी तरह से इलिटरेट पॉपुलेशन Illiterate population equal to सौ एक्स हमने माना था टोटल पॉपुलेशन, सौ x minus literate population equal to sixty eight x हो गया। तो इसमें से माइनस करेंगे तो दस में से आठ जाएगा दो, नौ में से छः जाएगा तीन, यानी कि बत्तीस एक्स आ गया इलिटरेट पॉपुलेशन। अब इसमें क्या हमें पूछ रहा है, ratio of literate female to illiterate female. तो लिटरेट फीमेल का हमारे पास आ गया है चौबीस एक्स, तो अब हम लोग इलिटरेट फीमेल का निकाल लेते हैं। तो देखिए इलिटरेट फीमेल का क्या आ जाएगा, इलिटरेट फीमेल इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास बत्तीस एक्स इंटू इसमें इसमें दिया हुआ and the ratio of illiterate male to illiterate female equal to three is to one. तो ये, ये फीमेल का दिया हुआ है रेशियो वन, तो ये वन बाई फोर कर देंगे, one plus three equal to four, चार अठी बत्तीस इक्वल टू एट एक्स, ये इलिटरेट फीमेल का गया। अब पूछ रहा है ratio of literate female to illiterate female, तो लिटरेट फीमेल का ये हो गया चौबीस एक्स, चौबीस x by illiterate to illiterate female, तो इलिटरेट फीमेल का एट एक्स आ गया, एक्स एक्स कैंसिल, आठ दिया चौबीस इक्वल टू आंसर आ जाएगा थ्री इज टू वन। देखिए सिक्सटी थ्री का ऑप्शन नंबर सी, सिक्सटी थ्री का सी। उसी तरह से लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर क्या कह रहा है। Question number sixty four, ratio of length to breadth of a rectangle is four is to three, चार इज टू तीन है लेंथ और ब्रेथ का ratio. If the area of the rectangle is hundred and eight centimetre square, rectangle का एरिया एक सौ आठ centimetre square and breadth of this rectangle is equal to the side of the square. और इस, और इस रेक्टेंगल का ब्रेथ एक स्क्वायर दिया हुआ है उसके बराबर है। Then find the area of that square. तो स्क्वायर का एरिया फाइंड आउट कर, कर, करने कह रहा है। तो चौंसठ देख लेते हैं question number, question number sixty four. हाँ, तो let the length be four x, length दिया हुआ है four, let the breadth be three x. तो अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल दिया हुआ है एक सौ आठ सेंटीमीटर स्क्वायर, तो according to question L into B equal to area of rectangle equal to length into breadth. तो एल हो गया हमारा फोर एक्स, बी हो गया three x into three x equal to एक सौ आठ सेंटीमीटर स्क्वायर, आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चार तिया बारह एक्स स्क्वायर इक्वल टू एक सौ आठ। उसी तरह से हम लोग कैंसिल कर देंगे, बारह नमा आठ होतल से, तो x square equal to nine आ गया। उसी तरह से एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, x equal to under root nine equal to three centimetre आ जाएगा। आंसर नहीं आएगा, x equal to three centimetre आ जाएगा। अब क्या कह रहा है, and breadth of this rectangle is equal to the side of the square. तो area of square find out करने कह रहा है, तो ब्रेड्थ का है थ्री एक्स, तो एक्स हमारा फाइंड आउट हो चुका है थ्री सेंटीमीटर, तो ब्रेड्थ इक्वल टू हो जाएगा, breadth equal to three into three equal to nine centimetre हो जाएगा। अब हमें पता है area of square equal to square equal to side square होता है, तो उसी तरह से साइड इसका दिया हुआ है नाइन सेंटीमीटर, तो नाइन का स्क्वायर कर देंगे, नौ नमा इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा हमारा एरिया। तो स्क्वायर का एरिया आ गया हमारा इक्यासी सेंटीमीटर स्क्वायर। चौंसठ का डी, चौंसठ का डी आ जाएगा आंसर। तो इसी तरह से हमने Arithmetic के क्वेश्चन को काफ़ी इजीली सॉल्व कर लिया। इसी तरह के memory based question को अगर आप लोग सॉल्व करना चाहते हो और देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। मैं इस चैनल पे memory based question लाता रहता हूँ, क्योंकि 90% ऑफ द टाइम एग्जाम्स में memory based question से ही पूछे जाते हैं। तो थैंक यू गाइस।